जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश यूपी NHM की तरफ से CHO पोस्ट के लिए जो वैकेंसी निकली है, आज हम इस वीडियो में उसके बारे में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, इस पोस्ट को अपडेट किया गया 19 जून को दोस्तों, और ये जो है आज का आवेदन जो है 30 तारीख से जो आवेदन जो है वो होना स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। पोर्टल का लिंक जो है ऑनलाइन में आवेदन के लिए एक्टिवेट कर दिया जाएगा। दोस्तों, बढ़ते हैं आगे की ओर। Uttar Pradesh UP national health mission की तरफ से दोस्तों CHO पोस्ट के लिए, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए दोस्तों 2800 पोस्ट के लिए आपका ये वैकेंसी जो है उसका Notification रिलीज़ कर दिया गया है। जल्द ही आवेदन स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो 30 तारीख से आपका आवेदन स्टार्ट हो जाएगा और 7 जुलाई तक आप इसका आवेदन, सॉरी 20 जुलाई तक आप इसका आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। किसी भी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर फ़ी की बात नहीं की गई दोस्तों, यानी कि जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस किसी भी कैंडिडेट, एससी एसटी हो आप या कोई भी इसमें फ़ी आपका नहीं लगने वाला दोस्तों। मिनिमम एज यहाँ पे नहीं रखा गया है। मैक्सिमम एज की बात कर लेते हैं, 35 ईयर्स है। इसके बाद टोटल नंबर्स ऑफ वैकेंसी दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है, 2800 पोस्ट के लिए टोटल नंबर्स ऑफ वैकेंसी है दोस्तों। और अगर एलिजिबल क्राइटेरिया की बात है, यहाँ पर अगर आपने जीएनएम किया हुआ है या फिर बीएससी भी किया हुआ है दोस्तों नर्सिंग से, तो आप इस पोस्ट के लिए आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन इसका दोस्तों 30 तारीख से होना स्टार्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट लिंक्स जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों, आप वहाँ से जाके आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। चलते हैं दोस्तों इसके official website पर। दोस्तों ये जो है इसका स्क्रीन पे जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, ये इसका NHM का जो है official website है दोस्तों उत्तर प्रदेश का। मेरे प्यारे दोस्तों, इसका डेस्कटॉप मोड में वर्जन में ओपन करने के बाद देखिए जो सबसे फर्स्ट में वैकेंसी है दोस्तों, requirement notification of twenty eight thousand of vacancy CHO। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों। डाउनलोड होने के बाद में कुछ इस तरह से इसका एडवर्टाइजमेंट यानी कि official Notification खुलेगा दोस्तों। यहाँ पर साफ साफ देख सकते हैं आप लोग, career opportunity for the nursing professionals, 2800 vacancies यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों। जैसा कि यहाँ पे सबसे फर्स्ट में आप देख सकते हैं National Health Mission यूपी की तरफ से दोस्तों ये जो वैकेंसी रिक्रूट की गई है उसके लिए सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल आपको 6 मंथ का आपको जो है दोस्तों वो ट्रेनिंग दिया जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं 6 मंथ का आपको सर्टिफिकेट के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी दोस्तों। ट्रेनिंग 2021-22 के सेशन के तहत आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। ट्रेनिंग करने के बाद में फाइनली आपका एक एग्ज़ाम होगा दोस्तों। एग्ज़ाम में अगर आप अच्छे मार्क्स ले आते हैं दोस्तों तो आपको जो है यहाँ पर देख सकते हैं आफ्टर, देखिए दोस्तों, pass the final examination will be posted as a community health officer as a sub sub health centre level CWCS दोस्तों HWCS। यहाँ पर आपको कौन दोस्तों जब आप 6 मंथ का ट्रेनिंग कंप्लीट करने लेंगे, कंप्लीट करने के बाद में आपको कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के पोस्ट पर दोस्तों अपॉइंट किया जाएगा कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। देखिए दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों। इसका लिंक जो है पीडीएफ का लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से देख जाके आप आसानी से पढ़ सकते हैं क्या क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है दोस्तों। देखिए इसमें पूरा का पूरा डिटेल्स में दिया हुआ है अच्छे से। यहाँ पर नंबर्स ऑफ वैकेंसी क्या है, इसका लास्ट डेट है, ये सारा का कुछ यहाँ पे दिया हुआ दोस्तों। और आप कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं ये भी है दोस्तों। दोस्तों फिलहाल इतना ही इस वीडियो में, मिलते हैं अगले वीडियो में अगली वैकेंसी के साथ। जय हिंद दोस्तों।